नमस्कार, मैं doctor R P Sonkar, associate professor, मनोविज्ञान विभाग, वसंत कन्या महाविद्यालय, काशी हिंदू विश्वविद्यालय। एक बार फिर आप सभी सम्मानित अभिभावकों और प्रिय विद्यार्थियों का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूँ। प्रिय विद्यार्थियों, आज की इस वीडियो में मैं आपसे BHU PG एडमिशन के बारे में विस्तार से बात करूंगा, यानी अब तक BHU PG एडमिशन से संबंधित LATEST UPDATES क्या है, इस पर एक एक पहलुओं को विस्तार से और स्पष्ट तरीके से हम लोग समझेंगे। मैं आपको BHU PG एडमिशन से संबंधित लेटेस्ट अपडेट दूं, इससे पहले कुछ महत्वपूर्ण सूचनाओं पर एक नज़र डाल लेते हैं। प्रिय विद्यार्थियों, मैं आपको याद दिला दूं कि CUET PG के थ्रू BHU में PG एडमिशन यानी PG की जो काउंसलिंग है वह पिछले 11 जुलाई से शुरू हुआ है और अभी तक डेढ़ महीने से अधिक का समय बीत चुका है, लेकिन BHU PG एडमिशन की प्रक्रिया पूरी नहीं हो सकी है। प्रिय विद्यार्थियों, इसका मतलब साफ है कि अभी भी BHU मेन कैंपस और सभी एफिलिएटेड कॉलेजेस में PG के अलग-अलग सब्जेक्ट में सीटें फुल नहीं हुई हैं, यानी सीटें अभी भी खाली हैं। प्रिय विद्यार्थियों, जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे कि BHU में रेगुलर का जो पांचवा राउंड है यानी फिफ्थ रेगुलर राउंड जो है वह कंप्लीट किया जा चुका है, संपन्न किया जा चुका है और फिफ्थ रेगुलर राउंड के कंप्लीट होने के बावजूद भी BHU मेन कैंपस और सभी एफिलिएटेड कॉलेजेस में सीटें फुल नहीं हुई, यानी सीटें अभी भी खाली हैं। अगर मैं फिफ्थ रेगुलर राउंड के कंप्लीट होने के बाद खाली सीटों के बारे में आपको बताऊं तो BHU मेन कैंपस यानी DMC plus affiliated colleges, और जहां मैं एफिलिएटेड कॉलेजेस की बात करता हूं वहां पर चार एफिलिएटेड कॉलेज इसमें आते हैं, VKM, VCW, AMPG और DAV, यानी BHU मेन कैंपस, DMC और चारों एफिलिएटेड कॉलेजेस में रेगुलर प्लस पेड दोनों सीटों को मिला दिया जाए तो लगभग 1200 सीटें अभी भी खाली हैं। प्रिय विद्यार्थियों, इन 1200 खाली सीटों को भरने के लिए मॉपअप राउंड की तैयारी चल रही है, यानी यह बात साफ है कि इन खाली सीटों को अब विश्वविद्यालय के द्वारा मॉपअप राउंड के थ्रू भरा जाएगा। ऐसी संभावना है कि इन खाली सीटों को भरने के लिए दो मॉपअप राउंड चलाए जा सकते हैं।
प्रिय विद्यार्थियों, अगर इन दो मॉपअप राउंड में भी खाली सीटें नहीं भरती हैं तो उस कंडीशन में मॉपअप राउंड की संख्या आवश्यकता अनुसार बढ़ाई जा सकती है। यह निश्चित रूप से ध्यान देने योग्य है। और साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि बीएचयू मेन कैंपस यानी डीएमसी में लगभग 90 परसेंट सीटें फुल हो चुकी हैं। बीएचयू के अलग अलग पीजी डिपार्टमेंट्स में मेन कैंपस में लगभग 90 परसेंट सीटें फुल हो चुकी हैं, यानी ज़्यादातर सीटें एफिलिएटेड कॉलेजेस में खाली हैं। और मैं आपको ये भी बता दूं कि एफिलिएटेड कॉलेजेस में यानी चारों एफिलिएटेड कॉलेजेस में 30 से 40 परसेंट सीटें अभी भी खाली हैं। यानी जितनी सीटें एग्जाम्पल के तौर पर देखा जाए तो एफिलिएटेड कॉलेजेस में ज़्यादातर सब्जेक्ट में रेगुलर की सैंतीस सीटें हैं, जबकि लगभग छः सीट के आसपास पेड सीट है और रेगुलर और पेड यानी सैंतीस और छः को मिला दिया जाए तो लगभग बयालीस से तिरालीस सीट होगा जो हर एक सब्जेक्ट में, ज़्यादातर सब्जेक्ट में सभी एफिलिएटेड कॉलेजेस में हैं। तो इस हिसाब से देखा जाए तो एफिलिएटेड कॉलेजेस में अभी भी रेगुलर और पेड को मिला दिया जाए तो 30 से 40 परसेंट सीटें अभी एफिलिएटेड कॉलेजेस में खाली हैं। 28 जुलाई तक, निश्चित रूप से 28 जुलाई तक मॉपअप राउंड से संबंधित नोटिफिकेशन के बीएचयू के तरफ से जारी होने की संभावना है। हालांकि वीडियो बनाने तक बीएचयू की तरफ से मॉपअप राउंड के बारे में कोई नोटिफिकेशन बीएचयू के ऑफिशियल वेबसाइट पर जारी नहीं किया गया था। यानी बात को समझिए कि 28 जुलाई तक या मंडे 29 जुलाई तक, 28 से 29 जुलाई तक बीएचयू के तरफ से बीएचयू के ऑफिशियल वेबसाइट पर मॉपअप राउंड से संबंधित नोटिफिकेशन जारी होने की पूरी संभावना है। और इस मॉपअप राउंड में सबसे बड़ी विशेषता ये होगी कि इसमें ऐसे बच्चों को भी मौका मिलेगा जिन बच्चों ने, जिन विद्यार्थियों ने बीएचयू में पढ़ने की इच्छा जाहिर नहीं की थी और अपना रजिस्ट्रेशन नहीं किया था। यानी बात साफ है कि जिन बच्चों ने पीजी के अलग-अलग कोर्सेज में पढ़ने के लिए रजिस्ट्रेशन नहीं किया था, इन नए बच्चों को भी मॉपअप राउंड में रजिस्ट्रेशन करने का मौका विश्वविद्यालय प्रदान करेगा। इसका मतलब साफ है कि उन बच्चों को भी मौका मिलेगा जिन बच्चों ने किसी कारणवश बीएचयू में रजिस्ट्रेशन नहीं किया था, नहीं कर पाए थे या पहले नहीं पढ़ना चाहते थे, अब पढ़ना चाहते हैं, तो मॉपअप राउंड में निश्चित रूप से इन बच्चों को फ़ायदा मिलेगा। और मैं आपको यहाँ एक चीज़ बता दूँ कि बीएचयू मेन कैंपस और सभी एफिलिएटेड कॉलेजेस में रेगुलर और पेड की सीटों को जोड़ दिया जाए तो लगभग साढ़े आठ हज़ार सीटें हैं, जिनमें से एफिलिएटेड कॉलेजेस में लगभग दो हज़ार के करीब सीटें हैं, यानी बीएचयू मेन कैंपस में साढ़े छः हज़ार के आसपास सीटें हैं। प्रिय विद्यार्थियों, मैं इन सीटों के बारे में थोड़ा और विस्तार से बात करूंगा, लेकिन इससे पहले मॉपअप राउंड से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण मुद्दों पर बात कर लेते हैं। प्रिय विद्यार्थियों, मैं सबसे पहले बात करूं कि कौन से ऐसे विद्यार्थी हैं जो मॉपअप राउंड में आवेदन कर सकते हैं, कौन से विद्यार्थी एलिजिबल हैं जो मॉपअप राउंड में भाग ले सकते हैं, मॉपअप राउंड का फ़ायदा उठा सकते हैं। इसमें वही बच्चे रजिस्ट्रेशन करेंगे, उन्हीं बच्चों को इसका फ़ायदा मिलेगा, यानी इसमें रजिस्ट्रेशन का मौका मिलेगा जो अभी तक किसी कारणवश रजिस्ट्रेशन नहीं किए थे, यानी जो विद्यार्थी अभी तक किसी भी कारणवश इसमें रजिस्ट्रेशन नहीं कर पाए हैं या उनका एडमिशन किसी कारणवश छूट गया, यानी ऐसे सभी नए बच्चों को मॉपअप राउंड के थ्रू बीएचयू में पीजी में एडमिशन लेने का मौका प्रदान किया जाएगा जिन्होंने अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं किया था या रजिस्ट्रेशन करने के बावजूद भी किसी कारणवश वो एडमिशन की प्रक्रिया में भाग नहीं ले पाए और छूट गए थे। साथ ही साथ इसमें उन बच्चों को भी मौका मिलेगा जो छूटे हुए हाई इंडेक्स के बच्चे हैं, और साथ ही साथ ऐसे लो इंडेक्स के बच्चों को भी मौका मिलेगा जिनके पास अभी रेगुलर राउंड फिफ्थ तक एडमिशन लेने का कोई भी ऑफर नहीं गया था। हालांकि एडमिशन का आधार इंडेक्स ही होगा, यानी इंडेक्स के आधार पर ही एडमिशन किया जाएगा, यानी हाई टू लो इंडेक्स का डायरेक्शन होगा एडमिशन की प्रक्रिया को पूरा करने के लिए। लेकिन विश्वविद्यालय को चूँकि यह नहीं मालूम या हमें इस बात का अंदाज़ा नहीं कि कितने बच्चे इस मॉपअप राउंड में रजिस्ट्रेशन करेंगे, उसमें कितने हाई इंडेक्स वाले होंगे, कौन कितने लो इंडेक्स वाले होंगे, इसलिए ये कहना बहुत ही मुश्किल है कि इस मॉपअप राउंड के थ्रू कट ऑफ मिनिमम कितना जाएगा।
यह तो वक्त ही बताएगा। प्रिय विद्यार्थियों, अब मैं जल्दी से बात करूँ कि कौन से विद्यार्थी या कौन से स्टूडेंट्स इसके लिए एलिजिबल नहीं होंगे, यानी कौन से ऐसे विद्यार्थी होंगे जो इस मॉपअप राउंड का भी फ़ायदा नहीं उठा पाएंगे। इस मॉपअप राउंड में वो बच्चे एडमिशन के लिए रजिस्ट्रेशन नहीं कर सकते हैं, इसमें भाग नहीं ले सकते हैं, जिन्हें किसी न किसी सेंटर पर एडमिशन मिल चुका है। यानी इस मॉपअप राउंड में वो बच्चे शामिल नहीं होंगे जिनका एडमिशन कहीं न कहीं हो चुका है, किसी न किसी सब्जेक्ट में हो चुका है। जैसे कई सारे ऐसे बच्चे होंगे जो ये सोच रहे होंगे कि जहां मैं चाह रहा था उस कॉलेज में उस सब्जेक्ट में एडमिशन मेरा नहीं हुआ, तो क्या मैं अपना एडमिशन कैंसिल करा के मॉपअप राउंड में शामिल होकर के अपने मनपसंद सब्जेक्ट और मनपसंद सेंटर पर एडमिशन ले सकते हैं? ऐसा कदापि भी नहीं होगा। आपका एडमिशन यदि हो गया है जिस भी सब्जेक्ट में, जिस भी कॉलेज में, आप वहाँ से कैंसिल करा करके मॉपअप राउंड में नहीं आ सकते, यानी आपको दोबारा एडमिशन लेने का मौका नहीं मिलेगा। यदि आप अपना एडमिशन कैंसिल भी करा देंगे तो भी आपको मॉपअप राउंड के थ्रू एडमिशन नहीं मिलेगा। दूसरी बड़ी चीज़ ये कि इसमें उन बच्चों को भी मौका नहीं मिलेगा जिनके पास एडमिशन का ऑफ़र गया था और उन लोगों ने एक्सेप्ट नहीं किया, यानी एडमिशन के ऑफ़र को ठुकराने वाले बच्चों को भी मॉपअप राउंड में रजिस्ट्रेशन करने का मौका नहीं मिलेगा, यानी इसके थ्रू वो अपना एडमिशन नहीं करा सकते, यानी वो शामिल नहीं हो सकते। और साथ ही साथ उन बच्चों को भी मॉपअप राउंड से बाहर रखा जाएगा जिन लोगों ने डेडलाइन के अंदर अपनी फ़ीस जमा नहीं की, चाहे वो जानबूझकर जमा नहीं की या सर्वर या किसी अन्य तरह के प्रॉब्लम या पैसा न होने के कारण वो फीस जमा नहीं कर पाए, तो डेडलाइन के अंदर अपनी फ़ीस जमा न करने वाले बच्चों को भी इस मॉपअप राउंड से बाहर रखा जाएगा, नहीं इसका लाभ उन्हें नहीं मिलेगा, क्योंकि विश्वविद्यालय सिर्फ यह जान पाएगा कि आपने फीस जमा नहीं की, इसका मतलब कि आप पढ़ने में इंटरेस्टेड नहीं थे। तो मैंने आपको बता दिया कि कौन से बच्चे इसमें एलिजिबल हैं और कौन से बच्चे एलिजिबल नहीं हैं। अगर मैं बहुत संक्षिप्त में खाली सीटों के बारे में आपको बताऊं तो निश्चित रूप से जैसे मैंने अभी पूरी सीटों के बारे में बात की, एफिलिएटेड कॉलेजेज में कितनी सीटें हैं, BHU मेन कैंपस में कितनी सीटें हैं, इन सभी सीटों को देखा जाए, यानी कुल BHU मेन कैंपस और एफिलिएटेड कॉलेजेज मिला करके पीजी के सभी अलग-अलग सब्जेक्ट को मिला करके कुल लगभग साढ़े आठ हज़ार सीटें हैं, जिनमें से बीएचयू मेन कैंपस में रेगुलर और पेड में सारे पीजी के सब्जेक्ट को मिला दिया जाए तो अभी बीएचयू मेन कैंपस में 650 यानी लगभग साढ़े छः सौ सीटें अभी भी खाली हैं, जबकि एफिलिएटेड कॉलेजेस में वीकेएम में सभी पीजी के सब्जेक्ट को मिलाकर रेगुलर और पेड में लगभग 100 सीट खाली है, जबकि वीसीडब्ल्यू में लगभग 150 सीट खाली है। एएमपीजी में लगभग 180 सीटें सारे पीजी के सब्जेक्ट को मिलाकर के रेगुलर और पेड को मिलाकर के एएमपीजी में अभी भी 180 सीट खाली है, जबकि डीएवी में अभी भी लगभग 100 सीट खाली है। इस हिसाब से बीएचयू मेन कैंपस और सारे एफिलिएटेड कॉलेजेस में रेगुलर प्लस पेड की सीटों को जोड़ दिया जाए तो लगभग 1200 सीटें अभी भी खाली हैं। प्रिय विद्यार्थियों, जाते जाते मैं आप सभी से विनम्र निवेदन करूंगा कि जब तक एडमिशन की प्रक्रिया चल रही है तब तक आप इससे सक्रिय रूप से जुड़े रहें। साथ ही साथ आप अपने स्टूडेंट पोर्टल को नियमित रूप से चेक करते रहें, अपने मेल आईडी को नियमित रूप से चेक करते रहें, क्योंकि इसी के माध्यम से आपको सूचना प्रोवाइड बीएचयू के द्वारा किया जाएगा। साथ ही साथ आप बीएचयू के ऑफिशियल वेबसाइट पर भी रेगुलर विजिट करते रहें, जिससे आप अपडेट रह सकें, आपको विस्तृत जानकारी प्राप्त हो सके। किसी भी तरह का डाउट है या कन्फ्यूजन है या आप जानकारी चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, मैं जानकारी देने की पूरी कोशिश करूंगा। किसी भी तरह का अपडेट्स आते ही हमेशा की तरह मैं आपके साथ साझा करता रहूँगा। तब तक आप सभी लोग खुश रहें, अपना ख्याल रखें। आप सभी को एडमिशन की बहुत बहुत शुभकामनाएं।